आज पेपर नंबर पाँच था और ये राजस्थान की ज्योग्राफी का पेपर है। आपको पता है स्कूल व्याख्याता का जो पेपर आएगा, पिचहत्तर प्रश्न 75 क्वेश्चंस उसमें आएँगे, डेढ़ सौ अंकों 150 मार्क्स का प्रश्न पत्र होगा, उसमें 10 मार्क्स के पाँच प्रश्न राजस्थान की ज्योग्राफी से पूछे जाएँगे। मैंने आपको पहले भी बताया था कि सबसे ज़्यादा जो वेटेज है आपके कॉलेज स्कूल व्याख्याता के जो जनरल पेपर है, सामान्य ज्ञान का पेपर है, उसमें सबसे ज़्यादा जो वेटेज होता है वो हिस्ट्री और स्कूल मैनेजमेंट और साथ में करंट, ये तीन सब्जेक्ट ऐसे हैं। हिस्ट्री में 30 नंबर के अंक प्रश्न पूछे जाएँगे, स्कूल मैनेजमेंट में 30 अंक के प्रश्न पूछे जाएँगे और करंट या समसामयिकी के 20 प्रश्न 20 अंक के प्रश्न पूछे जाएँगे, जिनकी संख्या होगी 10। राजस्थान के इतिहास के पाँच प्रश्न पूछे जाएँगे। राजस्थान की जो ज्योग्राफी है, जो जिसका आज वाला टेस्ट जो है वो जिस पे बेस्ड है, इसके पाँच प्रश्न आपके परीक्षा में पूछे जाएँगे और उसका जो अंक भार होगा वो 10 अंक होगा। तो आज के पेपर पे डिस्कस करने से पहले जो राजस्थान लोक सेवा आयोग ने जो सिलेबस प्रेस्क्राइब करवाया है वो टॉपिक मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ। देखिए, इसमें आठ जो नो टॉपिक है आपके राजस्थान की ज्योग्राफी का स्कूल व्याख्याता के सिलेबस में, वो आपके ये सामने है। इसमें ये देखिए, राजस्थान की स्थिति और विस्तार दिया गया है, भौतिक प्रदेश, जनगणना, जिसमें बहुत कम संभावना रहेगी अब की बार पूछे जाने का, पूछा जाएगा तो वो जो करंट सेंसस अभी होने वाली है उससे संबंधित कोई ना कोई चीज़ रिलेट करके पूछ सकता है। कृषिगत आंकड़े पूछे जा सकते हैं, खनिज स्रोत, ऊर्जा संसाधन, पर्यटन और परिवहन, उद्योग और व्यापार, ये कुछ ऐसे पॉइंट हैं जो आपके सिलेबस में हैं। इन्हीं को बेस मान के जो है आपका प्रश्न पत्र आज का बनाया गया था। और आज के प्रश्न पत्र की जो है इसकी शुरुआत करें उससे पहले मैं आपको बता दूँ, यदि अभी तक आपने हमारा जो टेस्ट सीरीज़ का प्रोग्राम है वो ज्वाइन नहीं किया है तो आपको निश्चित रूप से सफलता सुनिश्चित करने के लिए इस का जो आपकी टेस्ट सीरीज है उसको ज्वाइन करना चाहिए, ताकि आपको समय रहते एक अच्छे मार्क्स के साथ एक अच्छा पेपर आप अटेम्प्ट कर पाएँ।
आज का जो प्रश्न पत्र था उसमें पहला प्रश्न था, देश की पहली हाइड्रोजन फ्यूल बस सेवा किन दो शहरों के बीच प्रस्तावित की गई है? इसका उत्तर बताना था आपको JAIPUR और दिल्ली के बीच में ये प्रस्तावित हाइड्रोजन फ्यूल बस सेवा वर्तमान में है। दूसरा जो प्रश्न था वो राजस्थान में सर्वाधिक विलायती सोप का उत्पादन कहाँ होता है, ये प्रश्न पूछा गया था। तो माउंट आबू जो है सिरोही में सर्वाधिक विलायती सोप का उत्पादन यहाँ पे होता है और राज्य में मसाला उत्पादन में झालावाड़, कोटा और बारां अग्रणी जिले हैं। देश की बात करें तो देश में सबसे ज़्यादा जो मसाला होता है वो केरल में होता है और केरल के बाद यदि स्थान आता है तो राजस्थान का है। मेथी जो है वो बीकानेर में सर्वाधिक होती है, लेकिन पान मेथी सर्वाधिक ताउसर नागौर में होती है। जीरा जोधपुर और जालोर में होता है। ईसबगोल जिसे घोड़ा जीरो जीरा कहते हैं वो आपका जालोर में सबसे ज़्यादा होती है। हल्दी बूंदी में पैदा होती है तो अजवाइन सर्वाधिक चित्तौड़ में पैदा होती है। अदरक उदयपुर में तो लहसुन कोटा में सर्वाधिक उत्पन्न किया जाता है। धनिया झालावाड़ के लिए प्रसिद्ध, झालावाड़ धनिया के लिए प्रसिद्ध है तो जोधपुर और सीकर प्याज के लिए। सौंफ सबसे ज़्यादा नागौर में पैदा होती है। ये एक्स्ट्रा चीज़ आपको इसमें ध्यान रखना है। तीसरे प्रश्न की बात करते हैं, national centre of seed spices निम्न में से कहाँ है? National centre of seed spices आपके अजमेर में है। तबीजी अजमेर में इसका स्थापना की गई थी साल 2000 में। तो ये जो आपका आंसर था वो बीज मसालों में सुधार हेतु जो राष्ट्रीय sorry centre national centre of seed spices की स्थापना वर्ष 2000 में तबीजी अजमेर में की गई थी। आज का चौथा प्रश्न, अरावली पर्वतीय प्रदेश के बारे में निम्न में से कौन सा या कौन से कथन सत्य हैं? पहला कथन इसमें है, देश के संपूर्ण भूभाग का 9% भाग पर अरावली फैला हुआ है। ये स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है, क्योंकि देश का नहीं राज्य के 9% भाग पर जो है ये फैला हुआ है आपका अरावली पर्वत श्रृंखला। राज्य की कुल जनसंख्या का 10% भाग का आश्रय स्थल है, ये आपका सही है। और राज्य में अरावली पर्वत श्रृंखला की कुल लंबाई 550 मीटर है, ये भी स्टेटमेंट आपका सही है। लेकिन यहाँ पे आपको जो स्टेटमेंट होना चाहिए था वो 2 और 3 यहाँ होना चाहिए था, तो ये आपका आंसर इसमें हो जाएगा। ठीक है, आगे चलते हैं। अरावली पर्वत श्रृंखला का लगभग 80% जो एरिया है जो राजस्थान में फैला हुआ है। अरावली पर्वत श्रृंखला की जो टोटल लंबाई है, खेड़ ब्रह्म जो है आपका गुजरात से लेके गुजरात इसमें आपका ये ध्यान रखना, दिल्ली तक जो इसकी लंबाई है वो आपका छः सौ बानवे किलोमीटर है, जिसमें 550 किलोमीटर अकेले राजस्थान में है, जो छः सौ बानवे का लगभग 80 परसेंट अर्थात साढ़े पाँच सौ किलोमीटर जो दूरी है वो राजस्थान में हिमालय की है। ये आपके माउंट अरावली पर्वत श्रृंखला की है, ये ध्यान रखना है। इसकी औसत ऊंचाई 930 जो मीटर रखा गया है बताया जाता है, लेकिन एनसीईआरटी जो भारत सरकार के द्वारा स्कूलों में चलाई गई हैं उसमें इसकी ऊंचाई को 1000 मीटर बताया गया है, ये भी आपको ध्यान रखना है। अरावली की कुछ अन्य शिखर या चोटियां हैं, जो गुरु शिखर है, शेर है, दिलवाड़ा है, ये सारी चोटियों के बारे में जो मुख्य मुख्य चोटियां परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण बनती हैं वो यहाँ पे बताने का प्रयास किया गया है। पांचवें प्रश्न पे पहुंचते हैं। निम्न में से कौन से फल को राजस्थान का सेब नाम से जाना जाता है? जिस प्रकार कश्मीर में सेब पैदा होता होता है, उसी प्रकार राजस्थान में बेर पैदा होता है और गरीबों का सेब इसको कहा जाता है। राजस्थान का सेब भी इसका उपनाम है, तो बेर आपका आंसर इसमें हो जाएगा। राजस्थान के चंदन को लेकर प्रश्न पूछा गया था कि राजस्थान का चंदन किस वृक्ष की लकड़ी को कहा जाता है, तो आपका जो केर वृक्ष होता है, पंचकूटा में भी इसका स्थान होता है, तो केर वृक्ष की लकड़ी को राजस्थान का चंदन नाम से पुकारा जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। सातवें प्रश्न की तरफ चलते हैं। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद ने निम्न में से कहा राष्ट्रीय शुष्क उद्यानिकी अनुसंधान केंद्र की स्थापना उन्नीस सौ तिरानवे में की थी, तो इसका आंसर आपको बताना था बीकानेर में। उन्नीस सौ तिरानवे में बीकानेर में राष्ट्रीय शुष्क उद्यानिकी अनुसंधान संस्थान की स्थापना की गई थी। परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण प्रश्न। आठवां प्रश्न है, निम्न कथनों पर विचार कीजिए और सत्य कथन का चयन कीजिए। राज्य की सबसे छोटी अंतर्राज्यीय सीमा पंजाब के साथ मिलती है, स्टेटमेंट बिल्कुल सही है और 89 किलोमीटर लगभग ये मिलती है। ठीक है, राजस्थान में बीहड़ भूमि का सर्वाधिक विस्तार धौलपुर में है और कर्क रेखा राजस्थान में बांसवाड़ा तथा डूंगरपुर में से निकलती है, ये भी सही है। लगभग 27 किलोमीटर इसकी लंबाई है और सर्वाधिक बीहड़ भूमि धौलपुर में है, ये भी सही है। तो तीनों स्टेटमेंट सही हैं, ये कथन आपका ये हो जाएगा। नौवां प्रश्न की तरफ चलते हैं। राजस्थान में पाए जाने वाले वृक्षों को उनके औषधीय महत्व के साथ असुमेलित युग्म को छाटिए। देखिए, वज्रदंती का प्रयोग हमेशा दंत रोग या दंत क्षय में किया जाता है। ये राजस्थान में अरावली पर्वत श्रृंखलाओं में पाई जाने वाली एक जड़ी बूटी होती है, जिसको यदि किसी भी प्रकार के किसी भी व्यक्ति को यदि कोई दंत रोग है, कीड़ा लगता है या और किसी प्रकार का सड़न पैदा होती है तो वैद्य लोग ये बताते हैं कि उनको वज्रदंती का यूज किया जाना चाहिए। तो दंत रोग में वज्रदंती एक ऐसी औषधि है जिसका प्रयोग किया जाता है। जंगली प्याज का प्रयोग फेफड़ों में संक्रमण हो जाता है तब इसका यूज होता है, ये भी सही है और ये भी सही है। सालर वृक्ष का जो रस है वो बिच्छू के काटने पर जब वो रस उस पर लगाया जाता है तो बिच्छू का जो जहर है वो कम हो जाता है, ऐसी मान्यता है। ऐसी वैद्य लोग और राजस्थान के, भारत के जो भी आयुर्वेद के ग्रंथ हैं, आयुर्वेद की पुस्तकें हैं, उसमें सालर को बिच्छू के रोग का नाशक माना गया है। लेकिन यहाँ जो ये ऑप्शन है वो आपका गलत हो जाएगा, क्योंकि रोहिड़ा का वृक्ष जो होता है वो गर्भ निरोधक में प्रयोग नहीं किया जाता है, यौन रोगों में रोहिड़ा वृक्ष का यूज किया जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। गर्भ निरोधक में डंडाथोर या केली का प्रयोग किया जाता है। ये राजस्थान का औषधीय पादपों का महत्व था जो थोड़ा सा मैंने आपको बताने का प्रयास किया एक प्रश्न के माध्यम से। निम्न कथनों पर विचार कीजिए और सत्य कथन का चयन कीजिए। चूरू तथा बीकानेर ऐसे जिले हैं जहां एक भी नदी प्रवाहित नहीं होती है, बिल्कुल सही बात है। राजस्थान के 33 जिलों में मात्र दो जिले ऐसे हैं जिनमें एक भी नदी नहीं है, और वो दो नदी, दो जिले कौन कौन से हैं? एक आपका चूरू है और एक आपका बीकानेर है। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। राज्य में सतही जल सर्वाधिक मात्रा में चंबल जिले में, चंबल, सॉरी, चंबल झी नदी में पाया जाता है, ये भी सही है। और पूर्णतः राजस्थान में बहने वाली सबसे लंबी नदी चंबल नहीं है, यहाँ पे ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगा, यहाँ पे बनास होना चाहिए था। तो ये आपका पहला और दूसरा स्टेटमेंट सही है, दूसरा तीसरा स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि राजस्थान में जो सर्वाधिक पूर्णतः बहने वाली सबसे लंबी नदी चंबल नहीं है। चंबल एमपी के महू के जनापाव पहाड़ियों से निकलती है, जबकि राजस्थान की यहाँ पे राजस्थान में पूर्णतः बहने वाली नदी पूछा गया है तो यहाँ पे बनास नदी आपका आंसर होना चाहिए था, तो ये स्टेटमेंट सही होता। और बनास की जो राजस्थान में लंबाई है वो 480 किलोमीटर है, ये भी आपको ध्यान रखना है। अब यहाँ पे असत्य कथन का चयन आपको करना है। राजस्थान में सर्वाधिक वार्षिक वर्षा सिरोही में होती है, ये असत्य कथन है, इसमें ये ध्यान रखना है। सिरोही की जगह यहाँ पे होना चाहिए था झालावाड़, ठीक है। राज्य में न्यूनतम वर्षा बाड़मेर में होती है, ये भी स्टेटमेंट आपका गलत है। असत्य पूछ रहा है तो असत्य ये दो चयन करना है। यहाँ पे जो है वो जैसलमेर आना चाहिए था, जैसलमेर में सबसे कम बरसात होती है, लगभग 20 सेंटीमीटर वार्षिक, तो ये स्टेटमेंट भी आपका सत्य है। राजस्थान में सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान माउंट आबू है, बिल्कुल जिला जो है वो आपको झालावाड़ बताना है और स्थान जो है सर्वाधिक वर्षा वाला माउंट आबू बताना है, ये आपको ध्यान रखना है।
राजस्थान की जनसंख्या भारत की जनसंख्या का कुल कितना प्रतिशत भाग है? तो पाँच पॉइंट सड़सठ प्रतिशत जनसंख्या, संपूर्ण भारत की पाँच पॉइंट सड़सठ प्रतिशत जनसंख्या राजस्थान में निवास करती है, ये आपको ध्यान रखना है। और राजस्थान की जनगणना 2011 से संबंधित जो महत्वपूर्ण फैक्ट हैं यहाँ पे देने का प्रयास मैंने किया है, तो वो आपको पीडीएफ में मिल जाएगा। तेरहवें प्रश्न की तरफ चलते हैं। राजस्थान के किन जिलों में वालरा कृषि की जाती है? तो राजस्थान के तीन जिले हैं, उदयपुर, डूंगरपुर और बांसवाड़ा। दक्षिणी राजस्थान के तीनों जिलों में सर्वाधिक वालरा कृषि की जाती है। यहाँ पे आपको राजस्थान का क्षेत्रफल के बारे में ध्यान रखना है। तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनतालीस वर्ग किलोमीटर राजस्थान का क्षेत्रफल है। दस पॉइंट इकतालीस प्रतिशत क्षेत्रफल है। संपूर्ण भारत का के लगभग दस पॉइंट इकतालीस प्रतिशत भूभाग पर अकेले राजस्थान का क्षेत्रफल फैला हुआ है। और यहाँ पर देश की 11 प्रतिशत कृषि योग्य भूमि है, 50 प्रतिशत सकल सिंचित क्षेत्र है और 30 प्रतिशत शुद्ध सिंचित क्षेत्र है। राजस्थान का 60 प्रतिशत भाग पर मरुस्थल फैला हुआ है और 10 प्रतिशत भाग पर पर्वतीय क्षेत्र हैं। 10 प्रतिशत पर्वतीय भाग पर लगभग 11 प्रतिशत जनसंख्या निवास करती है। ये सारी चीज़ें आपने पढ़ रखी हैं। झूमिंग कृषि क्या है ये भी आपको बताने का प्रयास पहले किया जा चुका है। राजस्थान भूमि विकास बैंक की स्थापना की गई, कब की गई थी? तो राजस्थान भूमि विकास बैंक की स्थापना 26 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को किया गया था। इसका हेडक्वार्टर जो है वो आपका, यह उन्नीस सौ सत्तावन से संबंधित आपको एक तथ्य और याद रखना है। राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड, राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड जो है उसकी जो स्थापना है वो भी उन्नीस सौ सत्तावन में की गई थी। और यहाँ पे ग्रामीण भूमि विकास बैंक की स्थापना भी उन्नीस सौ सत्तावन में की गई थी। इन दोनों फैक्ट को आप इंटर रिलेटेड करके याद रख सकते हैं। तो भूमि विकास बैंक की स्थापना 1926 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को JAIPUR में की गई थी। और ये जो भूमि विकास बैंक है वो किसी भी प्रकार के प्रत्यक्ष ऋण वितरण का कार्य नहीं करता, जबकि ये विकास बैंकों की मार्फत दीर्घकालीन कृषि साख उपलब्ध करवाता है। पंद्रहवा प्रश्न है, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? कौन सा कथन असत्य है? तो असत्य को पहले आप मार्क कर लो, मतलब असत्य आपको बताना है। तीन स्टेटमेंट सही है, एक स्टेटमेंट आपका गलत है। जो स्टेटमेंट गलत है उसको आपको आंसर मार्क करना है।
योजना की शुरुआत 13 जनवरी 2021 में हुई, ये ही पहला स्टेटमेंट तो यहाँ पे आपको गलत होगा क्योंकि ये 13 जनवरी 2021 नहीं 2016 में ही कर दी गई थी। तो ये 2016 होता तो स्टेटमेंट सही था, तो ये आपका कथन गलत हो गया। इस योजना में खरीफ फसल में दो परसेंट बिल्कुल सही है, रबी फसल में डेढ़ परसेंट ये भी सही है और उद्यानिका हेतु पाँच परसेंट कृषक प्रीमियम निर्धारित किया जाता है, ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। बीमित कृषक प्राकृतिक आपदा के कारण फसल की बुआई नहीं कर पाता तो दावा राशि का प्रावधान है, ये भी सही है। फसल काटने के चौदह दिन बाद भी बीमा कवरेज प्रदान किया जाता है, ये स्टेटमेंट भी सही है। मतलब चार स्टेटमेंट में पहला स्टेटमेंट आपका गलत है, इसलिए वही आपका आंसर हो जाएगा। योजना के मुख्य आकर्षण, इसमें आपको यही ध्यान रखना है, परीक्षा में यदि पूछा जाएगा तो रबी, खरीफ और जो आपका बागवानी है, बागवानी फसलों में जो प्रीमियम राशि है उसका अंशदान पूछ सकता है कि किसान से कितना प्रीमियम लिया जाता है। तो खरीफ में आपको ध्यान रखना है दो परसेंट है, रबी में डेढ़ परसेंट है और बागवानी और उद्यानिकी फसलें जो हैं उसमें पाँच परसेंट प्रीमियम किसान से लिया जाता है। बाकी का जो भी प्रीमियम है चाहे वो नब्बे परसेंट से ऊपर ही क्यों ना हो, सरकार उसका प्रीमियम भुगतान करती है। और विशेष प्राकृतिक आपदा की स्थिति में अकाल इत्यादि अनावृष्टि अतिवृष्टि की स्थिति में किसानों को लाभ पहुंचाने के उद्देश्य से, किसानों की आय को दोगुना करने के उद्देश्य से केंद्र सरकार के द्वारा ये एक महत्वाकांक्षी परियोजना शुरू की गई है। एपीएमसी अधिनियम राजस्थान में किस उद्देश्य से लागू किया गया था? तो एपीएमसी अधिनियम जो है वो कृषि उत्पादों को विपणन की सुविधा देने के लिए यह अधिनियम पारित किया गया था। और एपीएमसी का फुल फॉर्म होता है एग्रीकल्चर मार्केटिंग प्रोड्यूस कमेटी, ठीक है। एपीएमसी एक्ट के तहत विपणन समितियां बनी थी और इसे ही शॉर्ट फॉर्म में एपीएमसी कहा जाता है। इन समितियों का उद्देश्य बाजार की अनिश्चितताओं से किसानों को बचाना था। एपीएमसी कानून लागू होने के बाद कृषि बाजार में व्यवस्था लाने और बिचौलियों के हाथों किसानों का शोषण रोकने की दिशा में एक सराहनीय प्रयास था। लघु अवधि ऋण की लघु अवधि ऋण की अवधि निम्न में से क्या होती है, ऐसा सत्रहवां प्रश्न आपका था। तो लघु अवधि की जो लघु अवधि ऋण की जो अवधि होती है वो अधिकतम पंद्रह माह होती है। पंद्रह माह के अंतर अंदर आपको इसका पुनर्भुगतान करना होता है। राजस्थान में सहकारी साख समितियों का ढांचा कौन सा है? एक स्तरीय है, दो स्तरीय है, त्रिस्तरीय या चतुर चार स्तरीय है? तो आपको इसमें ये ध्यान रखना है, राजस्थान में जो सहकारी साख समितियां होती हैं उनका जो स्तर है वो त्रिस्तरीय होता है। औद्योगिक क्रांति के कारण आर्थिक सामाजिक असंतुलन के परिणामस्वरूप 1901 में एडवर्ड ला की अध्यक्षता में सहकारी समितियों की गठन किया गया था। 1904 में सहकारी साख अधिनियम पारित किया गया था। ये भी आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा फैक्ट के रूप में ध्यान रखना है। सहकारिता शब्द का अर्थ होता है सहकार, अर्थात साथ मिलकर कार्य करना। और जो बहुत सारे लोग यदि सामूहिक उद्देश्य को लेके एक कॉमन कोज को लेके आगे बढ़ते हैं तो उनको सहकारिता के अंतर्गत माना जाता है। उन्नीसवां प्रश्न है, राजस्थान में प्रत्येक जिले के सहकारी बैंक का क्या नाम है? तो राजस्थान में जो प्रत्येक जिले में सहकारी बैंक है उसको केंद्रीय सहकारी बैंक का नाम दिया जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। निम्न में से कौन सा युग्म असुमेलित है? तो युग्म असुमेलित है, गधे बाड़मेर में सर्वाधिक होते हैं, ऊंट जैसलमेर में सर्वाधिक हैं, भैंस जयपुर में है, लेकिन गाय धौलपुर में नहीं है, गाय उदयपुर में सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती हैं। तो ये आपका चौथा नंबर का जो विकल्प है वो असुमेलित है। बीसवीं पशु गणना के बारे में कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट मैंने यहाँ पे बताने का को, कोशिश की थी। उन्नीस सौ उन्नीस बीस में पाँच वर्ष के अंतराल पे जो है ये पशु गणना शुरू हुई थी। प्रथम पशु गणना उन्नीस सौ इक्यावन में की गई थी। बीसवीं पशु गणना के बारे में आपको ये ध्यान रखना है, कुल पशुधन में चार पॉइंट छः परसेंट की वृद्धि हुई थी। देश की बात करें तो यहाँ पे ये ध्यान रखना है, लेकिन राज्य की बात करें तो राज्य में एक पॉइंट छियासठ प्रतिशत की कमी दर्ज की गई है, जबकि राज राष्ट्रीय स्तर पे बात करें तो चार पॉइंट छः प्रतिशत की वृद्धि दर दर्ज की गई थी। इसके बाद में राजस्थान में भैंस कितनी है, देश में कौन से स्थान पे हैं, भीड़ कितनी है, इसमें कमी हुई या वृद्धि हुई, देश में कौन सा स्थान है, बकरी की स्थिति क्या है, ये सारी आपको पीडीएफ में मिल जाएगी, आप उसको स्टडी कर लेना। निम्न में से कौन सा असुमेलित है, चयन कीजिए। देखिए बन्नों की ढाणी सीकर में है, तांबा यहाँ निकलता है, स्टेटमेंट सही है। डावला सिंगाना झुंझुनू में है, लो अयस्क यहाँ से निकलता है। देबारी उदयपुर में है, सीसा जस्ता और चांदी की खाने यहाँ पे हैं। नाथरा की पाल उदयपुर में है, लेकिन यहाँ पे गार्नेट नहीं निकाला जाता, यहाँ पे तांबा निकाला जाता है। तो ये स्टेटमेंट ही आपका उत्तर हो जाएगा। झुंझुनू में क्या निकलता है, सीकर में बन्नों की ढाणी नीम का थाना में क्या निकलता है, खोदरीबा किसके लिए प्रसिद्ध है, लोहा के लिए नीमला रायसेला जो है वो कहाँ का है, नाथरा की पाल या थूर हुंडेर कहाँ है, किस जो है खनिज के लिए प्रसिद्ध हैं, ये सीसा जस्ता के बारे में अलग से बताया हुआ है। तो जितने भी महत्वपूर्ण खनिज हैं उनके बारे में यहाँ पे बताने का प्रयास आपको किया है। राजस्थान में बीसवीं जो पशु गणना है उस किस वर्ष की गई, तो 2017 में जो है, सॉरी यहाँ पे 2019 आपको बताना है। 2019 में ये पशु गणना हुई है, एक पॉइंट छियासठ प्रतिशत की कमी दर्ज इसमें की गई है और संपूर्ण भारत में दस पॉइंट अट्ठावन प्रतिशत जो पशुधन है वो राजस्थान में पाया जाता है। संपूर्ण भारत का पिचासी प्रतिशत ऊंट केवल राजस्थान में मिलता है। बीसवीं पशु गणना में गाय तथा भैंस के अलावा सभी पशुधन में ऋणात्मक वृद्धि दर्ज की गई है। एक तो गाय में और एक भैंस में, ये दो पशुधन ऐसे हैं जिनमें सकारात्मक वृद्धि दर दर्ज की गई है, बाकी सब में ऋणात्मक वृद्धि दर दर्ज की गई है। यहाँ पे आपको ये ध्यान रखना है। बीसवीं पशुधन गणना 2019 के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? पी बीसवीं पशुधन गणना 2019 में एक पॉइंट छियासठ प्रतिशत की वृद्धि दर्ज दर्ज की गई है, तो वृद्धि नहीं है, नकारात्मक होती तो स्टेटमेंट सही था, तो ये तो स्टेटमेंट आपका गलत हो जाएगा और यही आपका आंसर हो जाएगा। गाय तथा भैंस के अतिरिक्त सभी पशुओं में ऋणात्मक वृद्धि दर्ज दर्ज की गई है। सर्वाधिक ऋणात्मक वृद्धि गर्दभ वंश में हुई है और सर्वाधिक सकारात्मक वृद्धि गाय और भैंस में हुई है। ये भी स्टेटमेंट सही है, ये भी सही है, लेकिन ये गलत है और इसमें इसलिए आपका आंसर भी एक नंबर का विकल्प हो जाएगा। निम्न में से असुमेलित का चयन कीजिए। राज्य में सर्वाधिक फेल्सपार का खनन अजमेर में होता है, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। राज्य में सर्वाधिक जैम गार्नेट का खनन टोंक में होता है, ये भी स्टेटमेंट सही है। सलादीपुर सीकर जो है वो पायराइट्स खनन हेतु प्रसिद्ध है, ये भी सही है। चौथ का बरवाड़ा टंगस्टन के लिए नहीं है, चौथ का बरवाड़ा सीसा जस्ता के लिए प्रसिद्ध है, इसलिए ये वाक्य, ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगा, आंसर हो जाएगा आपका चार नंबर का। राजस्थान में नमक उद्योग के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए और नीचे दिए गए कूटों की सहायता से सही उत्तर का चयन कीजिए। राजस्थान में भारत का लगभग 12 प्रतिशत नमक तैयार किया जाता है, स्टेटमेंट सही है। सांभर झील देश का लगभग 8.7 प्रतिशत नमक उत्पन्न करती है, स्टेटमेंट सही है। साबू सोडियम लिमिटेड नमक परियोजना गोविंदी गांव नागपुर में आयोडीन नमक उत्पादन करने की परियोजना है।
और सांबर साल्ट लिमिटेड जयपुर में उपक्रम राज्य सरकार का है। तो ये आपको ध्यान रखना है, ये जो तीन स्टेटमेंट हैं वो सही हैं, ये भी सही है, ये भी सही है और ये भी सही है, लेकिन सांबर साल्ट्स लिमिटेड जो है वो राज्य सरकार का उपक्रम नहीं है, ये सेंट्रल गवर्नमेंट का उपक्रम है, इसलिए ये स्टेटमेंट आपका गलत हो जाएगा। इसमें सत्य कथन पूछा है तो एक, दो और तीन आपका सत्य कथन इसमें हो जाएगा। राजस्थान में सांबर, डीडवाना, पंचपदरा की विद्यमानता के कारण नमक उत्पादन की अनुकूल स्थितियाँ हैं। लगभग 12 प्रतिशत संपूर्ण देश का 8.7 प्रतिशत अकेला सांबर झील यहाँ पे उत्पन्न करता है। और यहाँ पे जो सांबर साल्ट्स फार्म है 2002 में नावा में इसकी स्थापना की गई थी। यहाँ जो नमक बनता है उसको रेस्ता नमक कहा जाता है। Rajasthan state chemical works limited Didwana Nagaur में है, ये राजस्थान सरकार का उपक्रम है। और साबू सोडियम लिमिटेड नमक परियोजना है वो नागौर में है, गोविंदी गाँव में। और यहाँ पे जो क्यारियों में जो नमकीन पानी डाल के जो नमक उत्पादन किया जाता है उसको ब्राइन कहा जाता है। छब्बीसवें प्रश्न, राजस्थान में लघु उद्योगों के विकास के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए तथा नीचे दिए गए कूटों की सहायता से सही उत्तर का चयन कीजिए। लघु उद्योगों के विकास के लिए राजसिकों की स्थापना की गई है, बिल्कुल सही है। औद्योगिक परामर्श हेतु राजकोन का गठन किया गया है, ये भी आपका सही है। प्रतिस्पर्धा को बढ़ावा देने के लिए आर्थिक विकास बोर्ड का गठन किया गया है, ये भी सही है। केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स अभियांत्रिकी अनुसंधान संस्थान सीरी की स्थापना जोधपुर में की गई है, ये स्टेटमेंट आपका गलत होना चाहिए। सीरी की स्थापना जो है आपके झुंझुनू, पिलानी झुंझुनू में की गई है, ये इसलिए ये स्टेटमेंट आपका गलत हो जाएगा। राजस्थान में सौर ऊर्जा के विकास के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। राजस्थान में निजी क्षेत्र का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा संयंत्र खींवसर नागौर में है, बिल्कुल सही है। प्रथम सौर ऊर्जा चलित फ्रिज जो है वो बालेसर जोधपुर में है, स्थापित किया गया था, ये भी सही है। राजस्थान में सौर ऊर्जा उपक्रम क्षेत्र सीज, जिसको जैसलमेर, बाड़मेर, जोधपुर घोषित किया है, ये भी आपका स्टेटमेंट सही है। राजस्थान में सौर ऊर्जा आधारित प्रथम दूरदर्शन रिले केंद्र रावतभाटा चित्तौड़ में है, ये भी आपका सही है। तो तीनों ही स्टेटमेंट, चारों ही स्टेटमेंट आपके सही हैं। ये उदयपुर में होना चाहिए I think, हम्म ठीक है।
रावतभाटा चित्तौड़ में ही है, तो ये आपका सारा सही हो जाएगा। अटल भूजल योजना के संबंध में कौन सा कथन गलत है? यह अप्रैल 2020 से शुरू हुई, ये सात राज्यों में शुरू की गई, ये सत्रह जिलों के 27 ब्लॉक्स में शुरू की गई और ये राजस्थान के 38 पंचायत समितियों में संचालित है। गलत कथन आपको छांटना है, ये गलत कथन है, ये लगभग सैंतीस खंड इसमें होने चाहिए राजस्थान के, इसलिए ये स्टेटमेंट आपका गलत हो जाएगा। रूडा की स्थापना पूछा गया था, तो रूडा का जो पूरा नाम है rural non urban farm development agency है। उन्नीस में इसकी स्थापना की गई थी, JAIPUR में हेडक्वार्टर इसका बनाया गया था और गैर कृषि ग्रामीण क्षेत्रों में उद्योगों को बढ़ावा देना इसका प्रमुख कार्य था और नवंबर जो है उन्नीस में इसकी स्थापना की गई थी। तो उत्तर हो जाएगा तीन नंबर का विकल्प। निम्न में से कौन सा युग्म 40 प्रतिशत से अधिक शहरी जनसंख्या वाले राज्यों का है? तो यहाँ पे कोटा, JAIPUR और अजमेर आपका सही आंसर हो जाएगा। निम्न में से आयुष्मान भारत योजना से संबंधित सत्य कथन है, यहाँ पे कथन और देखना है, सत्य कथन है। इस योजना को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 14 अप्रैल 2018 को भीमराव अंबेडकर की जयंती के दिन झारखंड के रांची जिले से आरंभ किया। ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। राज्य में महात्मा गांधी राजस्थान स्वास्थ्य बीमा योजना के नाम से ये प्रभावी है, ये भी सही है। चयनित परिवारों को निजी चिकित्सालय में भी, अर्थात निजी और जो सार्वजनिक हैं दोनों में ही केशलेस चिकित्सीय सुविधा इसमें योजना के दौरान प्रदान की जाएगी। पाँच लाख तक के केसलेस जो आपका इलाज की सुविधा उपलब्ध है। सारे स्टेटमेंट आपके सही हैं। निम्न में से राजस्थान राज्य में पेट्रोलियम संभव्य क्षेत्र नहीं है, तो यहाँ पे राजस्थान शिल्प जिला जोधपुर अंशतः अजमेर जो है वो आपका गलत है, क्योंकि ये राजस्थान सेल्फ जो है जैसलमेर और बीकानेर में है, तो ये स्टेटमेंट आपका गलत है। बाड़मेर सांचौर बेसिन है ही, बीकानेर नागौर बेसिन है ही, यहाँ पे बीकानेर नागौर गंगानगर और चूरू में है। विंध्यन बेसिन जो है कोटा झालावाड़ बारा और बूंदी चित्तौड़गढ़ भीलवाड़ा इत्यादि में है, तो ये आपका एक नंबर का आंसर इसमें हो जाएगा। राजस्थान में मानव विकास रिपोर्ट कौन से विभाग द्वारा जारी की जाती है? तो विकासात्मक अध्ययन संस्थान द्वारा एसडीआई रिपोर्ट राजस्थान में जारी की जाती है।
राजस्थान सरकार द्वारा राज्य में ऊर्जा क्षेत्र में समग्र विकास हेतु कितने वर्षों के लिए ऊर्जा नीति लाने का प्रयास किया गया है? रा, राजस्थान सरकार ने इसी बजट में 30 वर्षीय ऊर्जा नीति की घोषणा की गई है। वर्ष 2021 से लेके 2050 तक की जो अवधि है वो ऊर्जा नीति के लिए निर्धारित किया है। तो 2021 से 2050 आपका जो है वो विकल्प आपका सही हो जाएगा। प्रदेश में पोटास के भंडारों के लिए किन जिलों के समूह को श्रेष्ठ बताया गया है? तो उत्तरी राजस्थान में जो गंगानगर है, हनुमानगढ़ है या बीकानेर है, यहाँ पे सर्वाधिक पोटास के भंडार मिले हैं और यही जो है आपका आंसर हो जाएगा। वन स्टॉप शॉप प्रणाली का संबंध निम्न में से किससे है? वन स्टॉप शॉप प्रणाली का संबंध निम्न में से किससे है? ये उद्योगों की स्थापना की आवश्यक अनुमति के लिए एक प्रणाली है। तो ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, बजट से संबंधित है। काफ़ी बार बजट में और जो आर्थिक समीक्षा में इसकी चर्चाएँ हुई हैं, इसलिए इस प्रश्न को शामिल किया गया है। पीएम कुसुम योजना किसानों को सरकार द्वारा अनुदान दिया जाता है। तो पीएम कुसुम योजना के बारे में आपको ध्यान रखना है। ये सोलर प्लांट लगाने में केंद्र सरकार के द्वारा जो आर्थिक सब्सिडी दी जाती है उसका संबंध है पीएम कुसुम योजना से। यहाँ पे आपको इसमें सोलर पंप लगाए जाते हैं। सोलर पंप लगाने पर किसान को नगद आर्थिक सब्सिडी इसमें दी जाती है। तो कुसुम योजना का संबंध जहाँ भी पूछे तो आपको सोलर पावर प्लांट से इसका अर्थ लगाना है। 15 मई 2020 को मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने अनिवार्य बाल शिक्षा अधिकार अधिनियम 2019 के तहत गैर सरकारी विद्यालयों में 25 प्रतिशत सीटों पर निःशुल्क प्रवेश की आय सीमा अब कितनी कर दी गई है? देखिए, पहले जो इसकी आय सीमा थी वो थी आपकी एक लाख रुपए और अब जो इसकी आय सीमा है वो ढाई लाख रुपए कर दी गई है। स्कूल मैनेजमेंट में से संबंधित करके या करंट के जो 10 प्रश्न आपको 20 अंक के पूछे जाएँगे उससे कहीं ना कहीं संबंध करके ये प्रश्न पूछा जा सकता है। महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसलिए आपको इसमें ध्यान रखना है। पहले एक लाख रुपए था, अब जो है वो ढाई लाख रुपए इसमें कर दिया गया है। सीमेंट उत्पादन के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? संपूर्ण भारत में सीमेंट उत्पादन में राजस्थान का प्रथम स्थान है, ये बिल्कुल सही है। राजस्थान में सर्वाधिक सीमेंट का उत्पादन चित्तौड़गढ़ में होता है, स्टेटमेंट सही है। राजस्थान में भविष्य की सीमेंट नगरी जैसलमेर में है, ये भी बिल्कुल सही है। और राजस्थान में प्रथम सीमेंट कारखाना लाखेरी बूंदी में 1815 में स्थापित नहीं किया गया था। ये लाखेरी वाला जो कारखाना था 1915 में स्थापित किया गया था। ये स्टेटमेंट आपका गलत हो जाएगा, चार नंबर का विकल्प आपका सही हो जाएगा।
सीमेंट के कारखाने सर्वाधिक आंध्र प्रदेश में हैं। सीमेंट का सर्वाधिक उत्पादन राजस्थान में होता है। राजस्थान में सर्वाधिक सीमेंट का उत्पादन चित्तौड़गढ़ में होता है। और राजस्थान में सबसे पहला जो सीमेंट का कारखाना था 1915 में बूंदी लाखेरी में इसकी स्थापना की गई थी। राजस्थान का सबसे बड़ा सफ़ेद सीमेंट का कारखाना जोधपुर में है और राजस्थान में सफ़ेद सीमेंट के कारखाने केवल तीन हैं, ये आपको ध्यान रखना है। निम्न में से कौन सी राजस्थान वित्त निगम की स्थापना जो है स्कीम नहीं है? तो शिल्पबाड़ी, सैमफैक्स और टेक्नोक्रेट तो जो है आरएफसी की जो है वो योजनाएँ हैं, स्कीम्स हैं, लेकिन भारत सेवक इसकी कोई योजना नहीं है, ये आपको ध्यान रखना है। चार नंबर का आंसर आपका सही हो जाएगा। 1955 में आरपीएस आरएफसी राजस्थान जो है वित्त आयोग की स्थापना होती है। हेडक्वार्टर इसमें जयपुर को बनाया जाता है और कार्य होता है इसमें राजस्थान में लघु मध्यम बृहद उद्यमियों को दीर्घकालीन ऋण साख सुविधाएँ उपलब्ध करवाना। आरएफसी की जो जो महत्वपूर्ण योजनाएँ हैं, एक तो सैमपैक्स है। सैमफैक्स योजना में भूतपूर्व सैनिकों को स्वरोजगार हेतु ऋण सुविधा उपलब्ध करवाई जाती है, आरएफसी की योजना है। टेक्नोक्रेट स्कीम में तकनीकी शिक्षा प्राप्त युवाओं को ऋण सुविधा उपलब्ध करवाई जाती है आरएफसी के द्वारा। वहीं महिला उद्यम निधि में महिलाओं को स्वरोजगार हेतु ऋण सुविधा उपलब्ध करवाई जाती है। शिल्प बाड़ी में शिल्पकारों को स्वरोजगार हेतु ऋण दिया जाता है। उधर कंपोजिट कर्ज स्कीम में कारीगर और दस्तकारों को स्वरोजगार हेतु ऋण सुविधा उपलब्ध करवाई जाती है। राजस्थान में चार जिले भूकंप संवेदी हैं, निम्न में से कौन सा जिला इस समूह में शामिल नहीं है? तो राजस्थान के चार जिले जो हैं वो सिरोही, जालोर और बाड़मेर, जैसलमेर हैं, लेकिन यहाँ पे बीकानेर को आपको वो दिया है विकल्प में, जबकि बीकानेर इस क्षेत्र से बाहर आता है, इसलिए चार नंबर का विकल्प आपका सही आंसर हो जाएगा। असत्य कथन को छांटना है बयालीसवें प्रश्न में आपको। भारत मौसम विभाग विज्ञान की परिभाषा के अनुसार भयंकर सूखा ये सीवियर ड्रोट तब होता है जहां जब बरसात 50 परसेंट से अधिक कम हो जाए। कथन सही है। जैसलमेर राजस्थान का शुष्कतम जिला है, ये भी कथन सही है। पवन अपरदन राजस्थान में मरुस्थलीकरण हेतु सर्वाधिक जिम्मेदार कारण है, ये भी सही है। और श्री गंगानगर हनुमानगढ़ राज्य में न्यूनतम भूकंप संभाव्य क्षेत्र तथा भरतपुर अलवर झुंझुनू सर्वाधिक भूकंप संभाव्य क्षेत्र हैं। चार विकल्प हैं, चारों विकल्पों सही हैं और चारों विकल्पों में पाँच प्रश्न छुपे हुए हैं, ये आपको ध्यान रखना है। हमारी टेस्ट सीरीज की यही विशेषता है कि एक प्रश्न का मतलब एक प्रश्न नहीं होता है, एक प्रश्न मल्टी डायमेंशनल होता है और उसके प्रत्येक विकल्प से एक अलग सेपरेट आंसर निकालने का प्रयास हम लोग करते हैं।
सत्य कथन को छांटिए, मतलब तीन कथन इसमें सही होंगे, एक असत्य होगा। एटलस के अनुसार सड़सठ प्रतिशत भाग पर मरुस्थलीकरण प्रभावित क्षेत्र है, सही कथन है। एटलस के अनुसार राजस्थान के तेरह जिले अकाल प्रभावित थे, ये भी सही है। और आईसीआर के अनुसार सत्तावन पॉइंट एक प्रतिशत भौगोलिक क्षेत्रफल भूमि दास का शिकार है, ये भी सही है। तो सारे के सारे स्टेटमेंट सही हैं। चौथे नंबर का विकल्प आपका सही विकल्प हो जाएगा। निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? राज्य में पिलानी झुंझुनू में सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल का निर्माण हो रहा है, बिल्कुल होगा, अभी शुरू नहीं हुआ है, कथन सही है। जोधपुर में साइबर पार्क बनेगा, ये बजट प्रावधान है, बिल्कुल सही है। भीलवाड़ा में रेल कोच फैक्ट्री का निर्माण किया जाएगा, ये भी सही है। तो चारों के चारों स्टेटमेंट आपके सही हैं। 11 जनवरी 2019 को रेणुकाजी बहुउद्देशीय बांध परियोजना हेतु समझौते पर हस्ताक्षर करने वाले राज्यों का उपयुक्त समय कौन सा है, समूह कौन सा है? रेणुका बांध परियोजना छह राज्यों की सामूहिक परियोजना है। उन्नीस सौ छिहत्तर में इस परियोजना की शुरुआत हुई थी। इसमें 90 प्रतिशत सिंचाई पेयजल हेतु केंद्र सरकार के द्वारा जो भी राशि है उसका 90 प्रतिशत केंद्र सरकार वहन करेगी और 10 प्रतिशत जो राशि है वो राज्य सरकारें वहन करेंगी। इसमें हरियाणा, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, राजस्थान और दिल्ली शामिल हैं। इसलिए सर्वोत्तम विकल्प आपका पहला होगा, यही आपका आंसर हो जाएगा। असुमेलित को आपको छांटना है, कौन असुमेलित है? जाखम परियोजना प्रतापगढ़ सही सुमेलित है, छापी परियोजना झालावाड़ सही सुमेलित है, बीसलपुर परियोजना कोटा सही शामिल है, लेकिन अड़वान परियोजना भीलवाड़ा में, सॉरी कोटा में नहीं है, ये टोंक में है। ये टोंक आपको आंसर होना चाहिए था, तीसरा नंबर का ही आपका आंसर हो जाएगा। अड़वान परियोजना भीलवाड़ा में है, ये भी स्टेटमेंट सही है। टोंक जिले में बनास नदी पर ये बांध बना हुआ है, बीसलपुर बांध, जो कोटा यहाँ पे विकल्प है वो गलत है। बीसलपुर बांध में पानी की आवक बढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी परियोजना तैयार की गई है? तो ये आपको विकल्प में ब्रह्माणी बनास परियोजना आपको आंसर मार्क करना था। गांधी सागर बांध की ऊंचाई से संबंधित पूछे तो आपको ये ध्यान रखना है, ये बासठ मीटर ऊंची इसकी ऊंचाई है, 204 फीट इसकी फीट में ऊंचाई है और यहाँ पे आपको बता दिया है एक मीटर में 3.28 फीट होते हैं, इसलिए यदि बासठ मीटर में पूछेगा तो बासठ मीटर आपको आंसर मार्क करना है और फीट में पूछे तो 204 फीट आपको आंसर मार्क करना है। लंबाई कभी पूछेगा नहीं, लेकिन पूछ भी ले तो 514 मीटर फीट आपको ध्यान रखना है।
इंदिरा गांधी नहर की कुल लंबाई कितने किलोमीटर है? तो इंदिरा गांधी नहर की कुल लंबाई है वो 649 है, छह सौ उनचास किलोमीटर इसकी कुल लंबाई है, जिसमें 204 किलोमीटर राजस्थान में है, 445 किलोमीटर मुख्य नहर की लंबाई है और फीडर नहर जो पंजाब में है उसकी लंबाई 170 मीटर है। पचासवें प्रश्न की तरफ अग्रसर होते हैं। नमामि गंगे परियोजना के तीसरे चरण में राजस्थान की चंबल की कौन सी सहायक नदी को शामिल नहीं किया गया है? तो आपको ये ध्यान रखना है, मेज जो नदी है बूंदी वाली, उसको इसमें शामिल नहीं किया गया है। बाकी खारी, परवन, पार्वती और काली सिंध को इस परियोजना में शामिल किया गया है। निम्न को सुमेलित कीजिए, लिफ्ट नहर का पुराना नाम और नया नाम। इसमें आपको सभी विकल्प लगभग सही हैं। देखिए, चौधरी कुंभाराम, नोहर साहबा, कंवर सेन, लूणकरणसर, पन्नालाल गजनेर, वीर तेजाजी, भैरूलाल चा, चालानी। तो इसका मतलब पहले नंबर का विकल्प ही आपका सही आंसर हो जाएगा। लूणकरण सर लिफ्ट नहर का नवीनतम नाम कंवरसन कंवरसेन लिफ्ट नहर है और लाभान्वित जिले गंगानगर बीकानेर है। सबसे लंबी लिफ्ट नहर है लूणकरण सर। नोहर साहबा जो है इसका नया नाम कुंभाराम लिफ्ट नहर है। जी लाभान्वित जिले हनुमानगढ़, बीकानेर, चूरू और झुंझुनू है और सहायक नहरों सहित सबसे लंबी नहर यह है। गजनेर नहर जो है बीकानेर और नागौर को लाभान्वित करती है। इसका नया नाम पन्नालाल बारूपाल लिफ्ट नहर है। फलोदी लिफ्ट नहर, कोलायत लिफ्ट नहर, ये आपको ध्यान रखना है। राजस्थान में इंदिरा गांधी नहर की कुल लिफ्ट नहरें आपको ध्यान रखना है सात हैं, एक बन रही है, एक प्रस्तावित है, इसलिए नो भी यहाँ पे विकल्प आपको मिल सकता है। माही बजाज सागर परियोजना के संदर्भ में असत्य कथन का चयन करना है। यहाँ पे चयन आपको लिखना है, चयन करना है। ये राजस्थान व गुजरात की संयुक्त जल विद्युत परियोजना है। दोनों राज्यों में 45-55 का अनुपात है, ये भी आपको ध्यान रखना है। और ये भी स्टेटमेंट सही है। इस परियोजना में कुल क्षमता 140 मेगावाट का पूर्ण स्वामित्व गुजरात का नहीं है, यहाँ पे राजस्थान का स्वामित्व है। जो भी 140 मेगावाट जो ऊर्जा का उत्पादन होता है उसका संपूर्ण जो उपभोग का अधिकार है वो राजस्थान को है। ये स्टेटमेंट आपका गलत हो जाएगा। इस परियोजना से सर्वाधिक लाभ बांसवाड़ा जिले को हुआ है, ये भी आपका सही है। तो विकल्प नंबर तीन आपका इसमें सही आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न पे पहुंचते हैं।
निम्न में से असत्य कथन का चयन करना है। निम्न में से देश के कुल खनिज उत्पादन में राजस्थान का लगभग 22 प्रतिशत योगदान है। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, एक प्रश्न में चार प्रश्न छुपे हुए हैं। राजस्थान में जो देश का कुल खनन होता है उसका 22 प्रतिशत खनन राजस्थान में होता है। राजस्थान में खनन योग्य सड़सठ प्रकार के खनिज उपलब्ध हैं। खान ब्लॉकों की इन नीलामी करने वाला ये देश का प्रथम राज्य राजस्थान था, ये भी सही है। राजस्थान तांबड़ा, पन्ना, जास्पर और वोलेस्टोनाइट चारों का 50 प्रतिशत उत्पादन अकेले राजस्थान में होता है। तो ये चार चीजें तो ऐसी हैं वो कहीं और पाई ही नहीं जाती। तो 100 प्रतिशत जो उत्पादन होता है वो केवल राजस्थान में होता है। चौथा विकल्प आपका सही आंसर हो जाएगा। महत्वपूर्ण बात यह है कि 22 प्रतिशत संपूर्ण देश का लगभग 22 परसेंट जो खनन है वो अकेले राजस्थान में होता है। 15 प्रतिशत इसमें धात्विक है और 25 प्रतिशत अधात्विक है। 26 प्रतिशत लघु श्रेणी के खनिज यहाँ होते हैं। 26 जनवरी 2016 में चित्तौड़गढ़ के दो जिले थे, नागौर में एक सीमेंट ब्लॉक की नीलामी की गई थी। तो ये राजस्थान ई नीलामी करने वाला राजस्थान भारत का पहला राज्य बना है। राजस्थान में तेल या पेट्रोलियम के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए तथा नीचे दिए गए कोटों का प्रयोग करते हुए सही उत्तर का चयन करना है। पेट्रोल उत्पादन में देश में राजस्थान का दूसरा स्थान है, बिल्कुल सही है। राजस्थान में पेट्रोलियम के सर्वाधिक भंडार बाड़मेर में है, ये भी सही है। गुड्डा मनाली बाड़मेर में पेट्रोल विश्व में सबसे कम गहराई के और उत्तम श्रेणी का मिलता है, ये भी स्टेटमेंट सही है। और राजस्थान का पहला कुआँ जैसलमेर जिले के सांदेवाला में था, ये भी सही है। तो सभी कथन सही है, इनमें कोई भी कथन गलत नहीं है। चार नंबर का ऑप्शन आपका सही आंसर होगा। पेट्रोल उत्पादन में महाराष्ट्र का पहला स्थान है, राजस्थान का देश में दूसरा स्थान है, सर्वाधिक भंडार बाड़मेर में है, पहला कुआँ जैसलमेर जिले में सांदेवाला में खोजा गया था। 23 सितंबर 2013 को पंचपुद्रा बाड़मेर में श्रीमती सोनिया गांधी ने इसका शिलान्यास किया था। राजस्थान भारत का पंद्रहवां राज्य है जहां रिफाइनरी लगेगी। इस रिफाइनरी का क्रमांक छब्बीसवां रहेगा। 9 मिलियन मीट्रिक टन जो है यहाँ की इसकी क्षमता होगी। 18 अप्रैल 2017 को राजस्थान सरकार ने और जो है एचपीसीएल के मध्य जो समझौता हुआ उसमें राजस्थान सरकार का 26 प्रतिशत और एचपीसीएल का जो अनुपात है वो 26 अनुपात चौहत्तर यहाँ पे रहा है और केयर्न एनर्जी कंपनी यहाँ पर वर्तमान में कार्यशील है। पचपनवा प्रश्न है, निम्न में से कौन सी राजस्थान की खारे पानी की झील नहीं है? तो वो आपका रेवासा सीकर जो है वो मीठे पानी की झील है, बाकी खारे पानी की झीलें हैं। झीलों के बारे में जो भी खारे पानी और मीठे पानी की झीलें हैं वो आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आपको पीडीएफ इसकी मिल जाएगी, उसको आप देख लेना। राजस्थान में प्राचीन भौगोलिक क्षेत्रों की वर्तमान स्थिति के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए और नीचे दिए गए कोटों का प्रयोग करते हुए सत्य कथन का चयन कीजिए। जांगल देश बीकानेर और जोधपुर ज़िले के उत्तरी भाग को कहा जाता है, तो ये स्टेटमेंट सही है। मेवल डूंगरपुर बांसवाड़े के मध्य भाग को कहा जाता है। बागड़ या बांगर पाली नागौर सीकर और झुंझुनू ज़िले के कुछ भाग हैं, ये गलत है, सॉरी ये सही है। आर्बुद और चंद्रावती अलवर ज़िले का उत्तरी भाग है, तो आर्बुद और अलवर ये चंद्रावती अलवर ज़िले के भाग नहीं है। स्टेटमेंट नंबर तीन आपका सही हो जाएगा, पहला दूसरा और तीसरा, क्योंकि आर्बुद या चंद्रावती जो है वो सिरोही और आबू के आसपास के क्षेत्र को कहा जाता है। अलवर ज़िले के उत्तरी भाग को कुरु देश कहा जाता था, ये आपको ध्यान रखना है। और प्राचीन भौगोलिक क्षेत्रों की वर्तमान स्थिति और उनके वर्तमान में क्या नाम है वो सारा यहाँ पे आपको दिया गया है। जांगल देश, याध्य, गिरवा, गोडवाना, अहिछत्रपुर, राठ, शेखावटी, ढूंढार, विराट, कोठी, अजय मरु, कोकण तीर्थ तीर्थ, ये सारी चीजें इस पे डाल दी हैं, वो आपको पीडीएफ मिल जाएगी। अब बागड़, बांगर, मत्स्य, ये सब जो मेरू, गुजरातरा, मेरवाड़ा, थली, भोमट, सालव, भोराट, ये सारी जो हैं इसके आपके भौगोलिक उपनाम हैं, उनको एक जगह किया है, समअप किया है, ताकि आपको एक बार में ये सारी भौगोलिक विशेषताएँ आपको पता चल जाए। भाकर, खैराड़, मालानी, देवल, मालखेराड़, ये सब के सब जो हैं विभिन्न परीक्षाओं में पूछे गए हैं। राजस्थान में इंदिरा गांधी नहर परियोजना की लिफ्ट नहरें तथा सिंचित जिलों के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए और नीचे दिए गए कोटों का प्रयोग करते हुए सही उत्तर का चयन करना है। ये पहले भी आ चुका है, सारे कथन सही हैं, इसमें कोई गलत नहीं है। यहाँ पे आपको ये सारा जो है डिटेल एक जगह और बता दी गई है। नोहर सेहवा लिफ्ट नहर का वर्तमान नाम जो है चौधरी कुंभाराम लिफ्ट नहर है। यह हनुमानगढ़, चूरू, बीकानेर और झुंझुनू में लाभान्वित जिले हैं। बीकानेर लूणसरण लूणकरणसर लिफ्ट नहर, कंवरसेन लिफ्ट नहर इसका पूरा नाम, नया नाम है। बीकानेर और श्री गंगानगर में ये लाभान्वित करती है। गजनेर लिफ्ट का नया नाम पन्नालाल बारूपाल लिफ्ट नहर है और बीकानेर और नागौर को ये लाभान्वित करती है। कोलायत लिफ्ट नहर डॉक्टर करणी सिंह लिफ्ट नहर इसका नया नाम है और जोधपुर और बीकानेर को ये लाभान्वित करती है।
फलोदी लिफ्ट नहर का नया नाम गुरु जाम्भेश्वर लिफ्ट नहर है। जोधपुर, बीकानेर व जैसलमेर को ये लाभान्वित करती है। पोकरण लिफ्ट नहर, जयनारायण व्यास लिफ्ट नहर इसका नया नाम है और जैसलमेर और जोधपुर को ये लाभान्वित करती है। और सातवीं जो नहर है लिफ्ट नहर, वो बागड़सर बहरूदान छालानी लिफ्ट नहर है। इसका नया नाम वीर तेजाजी लिफ्ट नहर है और बीकानेर को ये प्रभावित करती है। राजस्थान में राजस्थान की परिवहन के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए और नीचे दिए गए कूटों का प्रयोग करते हुए सत्य कथन का चयन करना है। राजस्थान में राजस्थान सरकार ने यात्रियों के लिए कुशल सेवा के लिए सड़क परिवहन अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन के तहत 1 अक्टूबर उन्नीस को इसकी स्थापना की। राजस्थान राज्य का सबसे बड़ा इंटरसिटी बस परिवहन सेवा राजस्थान राज्य पथ परिवहन निगम है। इसका मुख्यालय उदयपुर में नहीं है, जयपुर में है। राजस्थान में सड़कों की सर्वाधिक लंबाई जोधपुर और न्यूनतम धौलपुर में है, सही कथन। और राजस्थान में सर्वाधिक राजमार्ग अजमेर जिले में है, ये भी सही कथन। तो इसका मतलब एक तीन चार आपका आंसर होना चाहिए, ये वाला आंसर आपका सही हो जाएगा। राजस्थान सरकार ने यात्रियों के लिए कुशल सेवा के लिए 1 अक्टूबर उन्नीस को आरटीडीसी की आपका राजस्थान सड़क परिवहन निगम की स्थापना की। इसका मुख्यालय जयपुर में है, जो सही है। सड़कों की सर्वाधिक लंबाई जोधपुर में है, सबसे कम सड़कें धौलपुर में है, सबसे ज़्यादा बीहड़ भी धौलपुर में है। सर्वाधिक राजमार्ग जो है वो आपका अजमेर जिले में है। सबसे छोटा कौन सा है, सबसे व्यस्त कौन सा है, एक्सप्रेस कौन सा है, ये कुल लंबाई कितनी है, घनत्व कितना है, नाल हवाई अड्डा कहाँ है, पश्चिमी रेलवे स्तरीय प्रशिक्षण केंद्र कहाँ है, ये सारे प्रश्न अलग अलग परीक्षाओं में पूछे गए हैं। इसको यहाँ पे शामिल करके एक पीडीएफ के रूप में आपको दिया गया है, इनको आप स्टडी करें। निम्न में से कौन सा कथन है सत्य है? एशिया का मीटर गेज का सबसे बड़ा रेलवे यार्ड फुलेरा जंक्शन है, ये बिल्कुल सही है। पहली ब्रॉडबिंग ब्रांड गेज रेल बस सेवा 2 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे को मेड़ता सिटी से मेड़ता रोड के बीच प्रारंभ की गई, ये भी सही है। राजस्थान की सॉरी ये चौसठ नहीं है भाई, इसके उन्नीस सौ चौरानवे में इसकी स्थापना की गई थी, तो ये स्टेटमेंट आपका गलत हो जाएगा। राजस्थान में प्रथम सड़क नीति उन्नीस में और नवीनतम सड़क नीति 28 अप्रैल 2002 को घोषित की गई, ये भी सही है। और राजस्थान में सर्वप्रथम उन्नीस सौ बावन में टोंक में सरकारी बस चली, ये भी आपका सही है। तो उत्तर हो जाएगा दूसरे नंबर का विकल्प। क्यों हो जाएगा? क्योंकि उन्नीस के बजाय यहाँ पे उन्नीस सौ चौरानवे यदि डेट आती, राजस्थान की प्रथम जो सड़क नीति है वो चौसठ में नहीं उन्नीस सौ चौरानवे में इसकी स्थापना की गई थी, प्रथम सड़क नीति की घोषणा की गई थी, इसलिए ये गलत हो जाएगा।
यहाँ पे कुछ चीजें और ध्यान रखना है। एशिया का मीटर गेज का सबसे लंबा जो रेलवे यार्ड है फुलेरा जंक्शन है। राजस्थान में 2 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे को मेड़ता सिटी से मेड़ता रोड के बीच पहली रेल बस चली थी। किशन लाल सोनी को रेल बाबा राजस्थान में कहा जाता है। और भारत का सबसे बड़े बड़ा रेलवे मॉडल कक्ष जो है वो उदयपुर में है। ये कुछ एक्स्ट्रा चीजें मैंने आपको बताई हैं। राजस्थान में एक भी बंदरगाह नहीं है। टोंक में सरकारी बस सबसे पहले चली थी, ये भी आपको ध्यान रखना है। साठवां प्रश्न है, कौन से भौतिक प्रदेश राजस्थान की जीवन रेखा कहलाता है? तो अरावली की जो पहाड़ियां हैं उसको जीवन रेखा राजस्थान का कहा जाता है। 9.3 प्रतिशत भूभाग पे फैला हुआ है, 10 प्रतिशत जनसंख्या निवास करती है। अरावली की छह सौ बानवे किलोमीटर पूरी लंबाई है, जिसमें 550 किलोमीटर लगभग 80 प्रतिशत भाग पर भाग जो है अरावली का राजस्थान में विस्तृत है, ये आपको ध्यान रखना है। निम्न में से किसके उत्पादन व क्षेत्र की दृष्टि से राजस्थान का प्रथम स्थान नहीं है? तो जीरा उत्पादन में द्वितीय स्थान है, बाकी सरसों में प्रथम है, बाजरा में प्रथम है और ग्वार उत्पादन में भी राजस्थान का प्रथम स्थान है। राज्य सरकार ने राज्य को कितने कृषि जलवायु प्रदेशों में बांटा है? तो राजस्थान में राज्य सरकार ने राजस्थान को पंद्रह कृषि जलवायु प्रदेशों में बांटा है। ठीक है, उत्तर भारत में दो हैं, जिसमें दो क्रमशः दो और आठवां जो कृषि जलवायु प्रदेश है, दो आठवां और चौदहवां, वो उसके अंतर्गत राजस्थान की गणना की गई है। तिरसठवां प्रश्न है, राजस्थान में निम्न में से किस परियोजना में प्रथम बार फव्वारा सिंचाई व्यवस्था की आवश्यक बनाया गया था? तो नर्मदा कैनाल परियोजना में फव्वारा सिंचाई पद्धति को सबसे पहले वो शुरू किया गया था। सीमेंट उद्योग के संदर्भ में निम्न स्थानों, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। भारत विश्व में चौथा बड़ा उत्पादक देश है सीमेंट उत्पादन में, बिल्कुल सही है। राज्य में सफेद सीमेंट के चार कारखाने नहीं हैं, तीन ही हैं। सफेद सीमेंट उत्पादन में प्रथम स्थान पे हैं, ये भी आपका सही है। और राज्य में 23 बड़े सीमेंट प्लांट कार्यरत हैं, जिनमें प्रतिवर्ष 50 से 55 टन सीमेंट का उत्पादन होता है, ये भी आपका सही है। तो दो नंबर का विकल्प आपका गलत हो जाएगा। इसमें राज्य में सफेद सीमेंट के कारखाने चार नहीं है, तीन है, तो ये आपको देखना है। सर्वाधिक सीमेंट उत्पादन, सबसे ज्यादा सीमेंट का उत्पादन होता है अमेरिका में पहले स्थान पे, दूसरा चीन में, तीसरा जापान में, चौथा भारत में। तो भारत विश्व का चौथा बड़ा उत्पादक देश है, तो ये स्टेटमेंट ऐसे सही हो गया। राजस्थान में सबसे ज्यादा सीमेंट का उत्पादन राजस्थान में होता है, सॉरी भारत में सबसे ज्यादा सीमेंट का उत्पादन राजस्थान में होता है, राजस्थान के बाद मध्य प्रदेश है।
राजस्थान के दो सर्वाधिक जो सीमेंट उत्पादक जिले हैं, पहला आपका चित्तौड़गढ़ है और दूसरा आपका सिरोही है। राजस्थान में सफ़ेद सीमेंट के तीन कारखाने हैं, चार नहीं है, इसलिए स्टेटमेंट आपका गलत था। और चार कौन कौन से हैं? एक खारिया खंगार भोपालगढ़ जो जोधपुर में है और विश्व का सबसे बड़ा सफ़ेद सीमेंट का कारखाना है। विश्व में सबसे ज़्यादा सफ़ेद सीमेंट राजस्थान भारत में पैदा होती है। जेके व्हाइट सीमेंट चित्तौड़गढ़ और जेके व्हाइट सीमेंट नागौर, ये आपका इसमें आंसर है। राजस्थान में प्रथम सीमेंट का कारखाना बूंदी में लाखेरी नामक स्थान पर 1915 में स्थापित हुआ था। ये भी आपको रिमाइंड रखना है। देखिए, एक तरफ उद्योग है और एक तरफ स्थान है, तो Hindustan machine tools limited Ajmer में है। सफेद सीमेंट जो है आपके गोटन में है। उर्वरक उद्योग आपका गड़ेपान कोटा में है और विद्युत मीटर जयपुर में बनाए जाते हैं। तो आपको ये ध्यान रखना है, C D B C D A B, C D A B, इसका मतलब है सी डी ए बी, ये चौथे नंबर का विकल्प आपका सही आंसर हो जाएगा। छियासठवें प्रश्न की तरफ चलते हैं। निम्न में से कौन सा एक युग्म सही सुमेलित नहीं है? हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड देबारी में है, बिल्कुल सही है। राजस्थान इलेक्ट्रॉनिक्स और इंस्ट्रूमेंटेशन लिमिटेड जयपुर में है, ये भी सही है। मोदी अल्केलाइन एवं केमिकल लिमिटेड भरतपुर में नहीं है, ये आपका भीलवाड़ा में है, इसलिए यही आपका आंसर हो जाएगा। मोदी अल्केलाइन और केमिकल लिमिटेड भरतपुर में नहीं है, भीलवाड़ा में है, तीसरे नंबर का आंसर हो जाएगा। Oriental power cable limited Kota में है, जो सही है। निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? राजस्थान में सफेद सीमेंट उद्योग के स्थायीकरण की प्रमुख कारण कच्चे माल की उपलब्धता है, ये सत्य कथन है इसमें। वर्तमान में राज्य के औद्योगिक विकास में सबसे ज्यादा सहायक उद्योग खनिज आधारित उद्योग हैं, ये भी सही है, ये भी सही है। राजस्थान की नई औद्योगिक नीति सुधारवादी, उदारवादी और निर्यातोन्मुखी है, ये भी सही है। उपरोक्त में से कोई भी गलत नहीं है, चौथा ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। सीमेंट उद्योग के बारे में कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट जो है वो यहाँ पे बताने की कोशिश की गई है। जिप्सम पोर्टलैंड, जिप्सम जो सीमेंट है वो कहाँ की प्रसिद्ध है, विश्व में सीमेंट की क्या स्थिति है, विश्व में सर्वाधिक सीमेंट कहाँ होता है, विश्व में भारत का क्या स्थान है, भारत में सीमेंट की क्या स्थिति है, भारत में राजस्थान में सीमेंट का उत्पादन कहाँ होता है, जैसलमेर जो भविष्य की संभावनाएं हैं वो उसके बारे में बताया है, गोटन नागौर के बारे में बताया है जहां सफेद सीमेंट के कारखाने हैं, खारिया खंगार में राजस्थान में सफेद सीमेंट का कारखाना है, मांगरोल चित्तौड़गढ़ राजस्थान में सफेद सीमेंट का उत्पादन यहाँ भी होता है।
अब ये सीमेंट से संबंधित जो भी उद्योग हैं राजस्थान में, उनका सबका एक जगह समअप करके आपके लिए उपलब्ध करवाने का प्रयास किया है। राज्य की रोल मॉडल महिलाओं के संदर्भ में प्रश्न पूछा गया था। राज्य की रोल मॉडल महिलाओं के संदर्भ में कौन सा कथन असत्य है? तो मोहना सिंह झुंझुनू की हैं, फाइटर जेट उड़ाने वाली राज्य की प्रथम महिला हैं, बिल्कुल सही है। शिवांगी स्वरूप जयपुर की हैं, नेवी की महली, पहली महिला पायलट हैं, ये भी सही है। गंगा कुमारी जालोर की हैं और राज्य की प्रथम ट्रांसजेंडर कांस्टेबल हैं, ये भी सही है। हीना कल्ला आईएएस नहीं है, राजस्थान की हैं, दृष्टिहीन आईएएस नहीं है, दृष्टिहीन आरएएस है। तो ये स्टेटमेंट आपका चौथे नंबर का सही हो जाएगा। भंगरू पद्धति क्या है और जिसे हाल ही में राजस्थान के 12 जिलों में लागू की गई है, तो भंगरू पद्धति गुजरात की एक परंपरागत जल संरक्षण की पद्धति है। सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए और नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर का चयन कीजिए। बिगोद जो एक तरफ त्रिवेणी संगम है, एक तरफ नदियां हैं। बिगोद बनास बेड़च मैनाल का संगम है। राजमहल में बनास डाई और खारी का संगम है। रामेश्वर घाट में बनास चंबल और सीप का है। बाणेश्वर घाट में सोम माई जाखम का है। एक दो तीन चार A B C D, A B C D ये आपका आंसर हो जाएगा। निम्न में से असत्य कथन का चयन कीजिए। राज्य में अजमेर में सर्वाधिक फेल्सपार का उत्पादन होता है, बिल्कुल सही है। राज्य में गोलिया व हनोतिया में नवीन तांबे के भंडार मिले हैं, ये भी सही है। लालसोट रावतोला रावसोला व बोमानी लोहे इसके खनिज भंडार हैं, ये भी सही है। और जामसर में रोक फास्फेट के भंडार हैं, जामसर में रोक फास्फेट के नहीं जिप्सम के भंडार हैं, इसलिए ये आपका स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। चार नंबर का आंसर आपका इसमें मार्क करना था। सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है। एक तरफ क्षेत्र है, दूसरी तरफ अयस्क है, तो यहां पे आपको ध्यान रखना है काला गुमानी फाला गुमान नहीं है भाई, काला गुमान है, पन्ना हेतु प्रसिद्ध है। डाबला सिंगाना जो है वो आपका लोहा उद्योग के लिए है। पायराइटीज आपका पायराइटीज सलादीपुर सीकर में होगा और चूना पत्थर बिलाड़ा जोधपुर में होगा। तो बी ए सी डी इसमें आंसर होना चाहिए, बी ए सी डी ये ठीक है। जनगणना 2011 के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन असत्य है?
कोटा JAIPUR में 50 प्रतिशत से अधिक नगरीय जनसंख्या है, स्टेटमेंट सही है। वर्तमान में नगरीय जनसंख्या प्रतिशत 24.90% है, ये भी सही है। जनगणना 2011 पंद्रहवें क्रम की जनगणना सर्वेक्षण था, ये भी सही है। विश्व जनसंख्या राजस्थान की जनसंख्या का लगभग 2% है। विश्व जनसंख्या में राजस्थान की नहीं, विश्व जनसंख्या में नहीं है, राजस्थान की जनसंख्या का 2% हिस्सा नहीं, केवल 1% हिस्सा है, अर्थात पूरे विश्व में जितनी जनसंख्या है उसका 1% भाग राजस्थान में पाया जाता है। निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? बीकानेर में एशिया की सबसे बड़ी ऊन की मंडी है, सही है। धींग, धींगा दूध देने वाले पशुओं को कहा जाता है, सही है। धींगा या धीणा दोनों ही समानार्थी शब्द हैं। पाकट बूढ़े ऊंट को कहा जाता है, ये भी सही है। लरडी, गाडर व गारो बकरी को नहीं भेड़ को कहा जाता था, इसलिए चौथे नंबर का विकल्प आपका सही हो जाएगा। निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? प्रति व्यक्ति दूध उपलब्धता में राज्य का स्थान तीसरा है, बिल्कुल सही है। केंद्रीय ऊंट अनुसंधान संस्थान बीकानेर में है, जोरबीर बीकानेर में है, ये बिल्कुल सही है। और राजस्थान पशु चिकित्सा एवं पशु विज्ञान विश्वविद्यालय JAIPUR में नहीं है, ये आपका बीकानेर में है। तो ये आपका स्टेटमेंट नंबर तीन आपका सही उत्तर हो जाएगा। और राष्ट्रीय बकरी अनुसंधान केंद्र अविकानगर टोंक में है, ये भी आपको ध्यान रखना है। इस प्रकार आज का जो पेपर हुआ उसके आधार पे आप अपना एनालिसिस कीजिए। आपने इसकी जो है रैंक आपको देखनी है। रैंक का पता मैंने आपको पहले भी बताया था, जिस दिन आप जो टेस्ट देंगे उसी दिन आपको शाम को सात बजे उसी लिंक को डबल क्लिक करेंगे तो आपको अपनी रैंक शो हो जाएगी। टॉपर्स के बारे में हम बता ही देते हैं आपको और आगे भी बताते रहेंगे। आप अपनी तैयारी को नियमित रूप से आगे बढ़ाते रहिए और परीक्षा भवन में जाने से पहले इतने ज़्यादा टेस्ट अटेम्प्ट कीजिए कि जो व्यवहारिक रूप से कई प्रश्न ऐसे अभ्यास के अभाव में जो प्रश्न गलत हो जाते हैं वो प्रश्न आपसे गलत नहीं हो और आपको परीक्षा में बहुत अच्छी सफलता, अच्छे अंकों के साथ सफलता मिले। इसी आशा और कामना के साथ आज के लिए अलविदा, मिलते हैं किसी नेक्स्ट टेस्ट में। धन्यवाद।